अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। तब और तो। टीवी पर प्रसारित महाभारत सीरियल के दिनों में हमने यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति खूब सुना। यदा जब है। हिंदी में यदा कदा व्यवहृत यदा कदा के कदा को भी हम जानते हैं, जो कब है और कदापि में है। यदा और कदा का तीसरा सहसंबंधी तदा है, जो तब है। तब एक तो समय से जुड़ा है, दूसरे स्थिति से। तब हम वहाँ रहते थे में तब का मतलब संकेतित समय है, उसका अर्थ उसके बाद है। यदि सही पारिश्रमिक मिला तब आपका काम करूँगा। इस वाक्य में तब का मतलब संकेतित स्थिति है, उसका अर्थ उस दशा में है। दूसरे अर्थ में तब की जगह तो भी फिट बैठता है। इसके लिए एक और उदाहरण सुनिए। यदि आप वहां जाएंगे तो मैं भी चलूंगा। इस तो की उत्पत्ति संस्कृत के तत् से बताई गई है। एक तो और है जो अभी बताए गए तो से बिल्कुल भिन्न है, जिसे तब से अदला बदला नहीं जा सकता। लड़की तो ठीक है, तुम तो बेवकूफ हो, मेरे तो गिरधर गोपाल। आप अच्छे तो हैं, सुनो तो, अब तो बात फैल गई। ये तो वाक्य में प्रयुक्त किसी वाक भाग पर जोर देने, उसकी विशिष्टता दिखाने या उसका पृथकत्व सिद्ध करने के लिए प्रयुक्त होता है। इस तो को संस्कृत के तु से व्युत्पन्न माना गया है, जिसे किंतु और परंतु में याद कीजिए। तुम्हें स्कूटर चाहिए था तब तो तुमने उसे खरीदा। इस वाक्य में तब और तो दोनों अपनी अपनी अड़ पर हैं। यहाँ तो का अर्थ तो बलवाच्यता ही है, पर तब का अर्थ उस कारण है। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। arpaa radio dot com की प्रस्तुति।